Hello everyone, this is Suman Das. मेरे चैनल FinNavigate में आप सबका स्वागत है। आज जिस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करेंगे उस टॉपिक को लेकर काफ़ी न्यू इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स को कन्फ्यूजन रहता है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये stockmarket सीरीज़ चल रहा है और मैंने शेयर खरीदने से लेकर शेयर बेचने तक का पूरा प्रोसेस detail में वीडियोस पे डिस्कस किया है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पे विजिट करके उन वीडियोस को देख सकते हैं। जब हम शेयर्स खरीदते या बेचते हैं तो उन शेयर्स पे कुछ charges कटता है। अलग-अलग ब्रोकर्स के अलग-अलग charges होते हैं। आज मैं zerodha काइट एप्लीकेशन के थ्रू शेयर खरीदने और बेचने पर जो charges लगता है उन charges को detail पे डिस्कस करूंगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम AMC charges को डिस्कस करते हैं। AMC यानी अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज। Zerodha पे दो टाइप के अकाउंट्स होते हैं, एक BSDA और दूसरा नॉन BSDA। BSDA यानी basic services demat account. BSDA account उन स्मॉल इन्वेस्टर्स के लिए होता है जो रेगुलर बेसिस पे Investment नहीं करते। अगर किसी व्यक्ति के पैन कार्ड से एक डीमैट अकाउंट है और उसके होल्डिंग्स यानी उसका करंट पोर्टफोलियो का वैल्यू 2 लाख से कम है तो उस अकाउंट को ऑटोमेटिकली BSDA account consider कर लिया जाता है। अब इस BSDA charges को डिस्कस करते हैं।
अगर होल्डिंग का करंट वैल्यू 50,000 है तो कोई AMC charges नहीं कटता है Zerodha पे। अगर वैल्यू 50,000 से 2 लाख तक का है तो उस पर एनुअल यानी साल पे सौ रुपये प्लस 18% GST कटता है और इसे क्वार्टरली बेसिस पे twenty five rupees plus eighteen percent GST कटता है। Zerodha पे क्वार्टरली यानी अकाउंट खुलने से 90 डेज तक। अगर वैल्यू 2 लाख से ज़्यादा है तो annually rupees three hundred plus eighteen percent G S T और ये क्वार्टरली बेसिस पे seventy five rupees plus eighteen percent G S T कटता है।
इन केस ऐसा हो सकता है कि मेरे पोर्टफोलियो के होल्डिंग्स का वैल्यू पचास हज़ार से कम हो, लेकिन फिर भी मेरा AMC charges कट रहा है, तब मैं Zerodha टीम से कांटेक्ट करके टिकट रेस कर सकती हूँ। और साथ ही मुझे ये भी चेक करना होगा कि मेरे पैन कार्ड से एक से ज़्यादा डीमैट अकाउंट है या नहीं। अब charges को डिस्कस करते हैं। यहाँ मैं Equity को कवर करूँगी और example के साथ इसे पूरे detail में डिस्कस करूँगी।
यहाँ Equity Delivery है, यानी जब हम शेयर्स को लॉन्ग टर्म के लिए खरीदते हैं तब शेयर हमारे अकाउंट पे आ जाता है। और यहाँ इंट्राडे यानी दिन के दिन शेयर्स को खरीदने और बेचने से रिलेटेड charges दिए हुए हैं। यहाँ Equity Delivery पे कोई ब्रोकरेज नहीं कटता। यहाँ STT यानी सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स शेयर खरीदने और बेचने पे 0.1% कटता है। नीचे ट्रांजैक्शन charges पे NSE और BSE के अलग-अलग charges दिए हुए हैं। NSE पे 0.00325% और BSE पे point zero zero three seven five percent कटता है। फिर जीएसटी 18 परसेंट जिस पे brokerage plus SEBI charges plus transaction charges के टोटल पे कटता है। यहाँ नीचे सेबी charges है रुपीज़ टेन पर सी आर यानी point zero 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 one percent और नीचे स्टैम्प charges जो कि है point zero one five percent ये सिर्फ खरीदने पर कटता है।
जब हम अपने डीमैट अकाउंट से शेयर बेचते हैं तो उस पे डीपी charges अलग से कटता है, जिस पे zerodha और cdsl डिपॉजिटरी का चार्ज एक साथ रहता है। ये चार्ज स्टेटमेंट पे अलग से शो करता है। अब Equity Delivery के charges को example के थ्रू समझते हैं।
example के लिए मान लेते हैं मुझे पीएफसी के 100 शेयर्स लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना है, तो यहाँ मैं बाय पे क्लिक करके क्वांटिटी एंटर करूँगी और नीचे यहाँ रिफ्रेश पे क्लिक करूँगी तो charges आ जाएँगे। इन charges को मैं ब्रेक डाउन करके यहाँ चार्ज पे क्लिक करके देख सकती हूँ। यहाँ पीएफसी का प्राइस 413.40 इंटू हंड्रेड के हिसाब से आ रहा है 41,340। यहाँ ब्रोकरेज है ज़ीरो। यहाँ सेबी टर्नओवर फी 0.04 आ रहा है, यानी 41340 इंटू पॉइंट ज़ीरो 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 वन परसेंट के हिसाब से पॉइंट ज़ीरो फोर वन आ रहा है। यहाँ एक्सचेंज टर्नओवर फी यानी ट्रांजैक्शन charges आ रहा है 1.38 यानी 41340 into point zero zero three two five percent equal to one point three four. फिर नीचे है स्टैम्प ड्यूटी, ये है सिक्स रुपीज़। उसके बाद एस टी टी charges है 41.33 यानी 41340 इंटू पॉइंट वन परसेंट के हिसाब से 41.34। और नीचे जीएसटी charges आ रहा है 0.26 यानी brokerage plus SEBI turnover fee plus transaction charges का 18% जो कि आ रहा है 0.255। तो यहाँ नीचे टोटल charges हो गया 49.1। यहाँ नीचे रिक्वायर्ड मार्जिन यानी जितने पैसे मुझे इन शेयर्स को खरीदने के लिए चाहिए वो शो कर रहा है, जैसे कि 41325। अवेलेबल यानी मेरे पास कितना फंड यहाँ अभी फ़िलहाल अवेलेबल है वो दिखा रहा है 99.40। और अगर लॉन्ग टर्म सेल की बात करें तो ये सारे charges सेम रहेंगे, बस स्टैम्प ड्यूटी नहीं लगेगा क्योंकि स्टैम्प ड्यूटी बस खरीदते वक्त ही लगता है। पर यहाँ सेल करते वक्त एडिशनल डीपी चार्ज जो कि रुपीज़ थर्टीन प्लस जीएसटी है वो लगेगा। यानी अगर मैंने पीएफसी के 100 शेयर्स आज बेच दिए तो थर्टीन रुपीज़ जिसमें cdsl का 5.50 रुपीज़ है और zerodha का रुपीज़ एट प्लस 18% जीएसटी यानी 13.50 इंटू एटीन परसेंट होता है 2.43। तो बेसिकली यहाँ डीपी charges कटेगा 3.50 प्लस 2.43 इक्वल टू 15.93 रुपीज़।
लेकिन अगर मैंने पीएफसी के 100 शेयर्स और टाटा मोटर्स के 10 शेयर्स मान लीजिए एक ही दिन में बेचा, तो मेरे यहाँ पर पीएफसी का डीपी charges अलग से कटेगा और टाटा मोटर्स का डीपी charges अलग से कटेगा। जब हम शेयर सेल करते हैं तो 80% पैसा हमारे फंड पे शो करता है और 20% सेटलमेंट के बाद आता है।
अब Intradaycharges को example के थ्रू समझते हैं।
example के लिए मैं पीएफसी के 100 शेयर्स ले रही हूँ और यहाँ बाई पे क्लिक करके क्वांटिटी 100 डालकर इंट्राडे सिलेक्ट करती हूँ। यहाँ नीचे रिफ्रेश पे क्लिक करने पर charges आ जाएंगे। Charges पे क्लिक करने पर detail पे charges शो करेंगे। यहाँ 412.95 प्राइस के हिसाब से 100 क्वांटिटी का हो रहा है 41295। ब्रोकरेज यहाँ लग रहा है 12 रुपीज़, यानी 41295 का 0.03% या फिर रुपीज़ 20, which ever is lower. उसके बाद यहाँ सेबी charges हो रहा है 0.04, जो कि 41295 इंटू 0.0001% के हिसाब से हो रहा है 0.041। एक्सचेंज ट्रांजैक्शन charges 1.38 आ रहा है, जो कि 41295 इंटू 0.00325% के हिसाब से 1.342 आ रहा है। नीचे स्टैम्प ड्यूटी है 1 रुपीज़, जो कि 41295 इंटू 0.003% के हिसाब से 1.23 आ रहा है। एसटीटी charges 0 है क्योंकि ये सेल पे कटता है। यहाँ जीएसटी 2.49 है, यानी 18% of SEBI charges plus transaction charges plus stamp duty, जो कि आ रहा है 2.47। तो यहाँ टोटल charges आ रहा है 17.31। नीचे रिक्वायर्ड मार्जिन है 8264। रिक्वायर्ड मार्जिन का मतलब होता है कि मेरे अकाउंट पे इस ट्रेड को एग्जीक्यूट करने के लिए कितना अमाउंट होना चाहिए। इंट्राडे पे zerodha 20% मार्जिन प्रोवाइड करती है, तो यहाँ 41295 का 20% शो कर रहा है। नीचे यहाँ अवेलेबल मार्जिन पे कितना पैसा मेरे फंड पे है वो शो कर रहा है। अब आते हैं सेल पे। पीएफसी का 413.35 प्राइस के हिसाब से 100 क्वांटिटी का टोटल प्राइस हो रहा है 41335। यहाँ ब्रोकरेज कट रहा है 12.40, यानी 41335 पे 0.03% जो हो रहा है 12.40। उसके बाद यहाँ सेबी charges 0.04, यानी 41335 का 0.0001% जो है 0.041। ट्रांजैक्शन charges यहाँ 1.38 है, यानी 41335 इंटू 0.00325% करके 1.343। यहाँ स्टैम्प ड्यूटी 0 है क्योंकि स्टैम्प ड्यूटी खरीदते वक्त लगता है। एसटीटी charges यहाँ 10.33 आ रहा है, यानी 41335 इंटू 0.025% करके 10.33। जीएसटी charges यहाँ 2.49 है, यानी 18% of brokerage, SEBI charges and transaction charges, जो कि 2.48 है।
तो आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.